हेलो फ्रेंड्स, स्वाद की बात में आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही इजी, टेस्टी और यमी mangocake. बच्चे हो या बड़े, सभी को मैंगो बहुत पसंद है और अगर आप इसका केक बनाएंगे तो ये और भी टेस्टी बनेगा। mangocake बनाने के लिए ली है हमने ये सारी सामग्री। हमने लिया है दो कटोरी मैदा। इस तरह की कटोरी को नाप कर हमने दो कटोरी मैदा ले लिया है। एक कटोरी हमने ली है पिसी हुई चीनी, एक कटोरी लिया है मैंगो पल्प जिसे हमने पहले से ही मिक्सी के अंदर पीस लिया है। एक कटोरी ले लिया है गाढ़ा और मीठा दही। आधा कटोरी हमने लिया है कुकिंग ऑयल, रिफाइंड ऑयल जिसे कहते हैं। दो इलायची हमने कूट कर ले ली है। mangocake में इलायची का स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। डेढ़ टीस्पून लिया है baking Powder, आधा टीस्पून ले लिया है Baking Soda. ये थोड़ा सा orange colour लिया है केक को अच्छा रंग देने के लिए। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आपकी इच्छा हो तो डालें, नहीं तो नहीं डालें। आधा ग्लास ले लिया है दूध। केक के बैटर को पतला करने के लिए हम दूध का उपयोग करेंगे। अब सारी सामग्री को हम अच्छे से मिला लेते हैं। ये हमने छः इंच का टिन ले लिया है। इसके ऊपर हम सबसे पहले ब्रश की सहायता से तेल लगा देंगे। अब हम इसके ऊपर सूखा मैदा डालेंगे। इस तरह से केक अच्छे से बाहर निकल आएगा। तो तेल और सूखा मैदा आप टिन पर ज़रूर लगाएं। ये इस तरीके से हमने सूखा मैदा लगा दिया है। अब हम एक बर्तन में जाली लगा देंगे और सारी सूखी सामग्री को बहुत अच्छे से छान लेंगे। ये है दो कटोरी मैदा। अब हम डालेंगे एक कटोरी पिसी हुई चीनी। चीनी हमने कम ली है क्योंकि Mango Puree ऑलरेडी मीठी है। ये हमने डाल दी है पिसी हुई चीनी, डेढ़ टीस्पून baking Powder, आधा टीस्पून ये लिया है हमने Baking Soda, जिसे मीठा सोडा भी कहते हैं। अब सारी सूखी सामग्री को बहुत अच्छे से छान लेंगे। अब हम सारी गीली सामग्री डालेंगे। ये हमने डाला एक कटोरी दही। अब हम डाल देंगे आधा कटोरी रिफाइंड ऑयल। अब हम डालेंगे एक कटोरी Mango Puree. अब हम डाल देंगे दो छोटी इलायची कुटी हुई। इसका स्वाद केक में बहुत ही अच्छा आएगा। थोड़ा सा चुटकी भर डाल देंगे orange colour. ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आपकी इच्छा हो तो डालें, नहीं तो नहीं डालें। सारी सामग्री को बहुत अच्छे से चम्मच की सहायता से मिला देंगे। अब हम इसमें डालेंगे दूध।
आधा ग्लास दूध हम इसके अंदर डाल देंगे। इससे ज़्यादा दूध की ज़रूरत हमें नहीं पड़ेगी क्योंकि केक बैटर ऑलरेडी पतला हो जाएगा। इससे ज़्यादा दूध नहीं डालें। केक के बैटर को बिल्कुल पतला नहीं करना है, नहीं तो केक अच्छे से नहीं बनेगा। इस तरह का घोल ही बनाना है। अब केक टिन में इस घोल को डाल देंगे। दो से तीन बार केक टिन को अच्छे से टैप कर देंगे जिससे कि सारे एयर बबल निकल जाएं। अब कढ़ाई में 45 मिनट के लिए धीमी आंच पर केक को बेक होने देंगे। इस कढ़ाई को हमने 10 मिनट तक पहले प्री हीट कर लिया था। अब हम मैंगो ग्लेज़ बनाएंगे। ये हमने दो मैंगोज़ की प्यूरी बना ली थी इस तरीके से मिक्सी में। इसे हम धीमी आंच पर कढ़ाई जो हमने चढ़ाई है उसके अंदर डालेंगे। आधी कटोरी शक्कर डाल देंगे। अब चम्मच की सहायता से अच्छे से चलाते रहेंगे जब तक कि ये शक्कर मेल्ट नहीं हो जाती तब तक इसे चलाते रहेंगे। दो से तीन मिनट में मैंगो ग्लेज़ बनकर तैयार हो जाती है। ये देखिए, शक्कर अच्छे से मेल्ट हो गई है और मैंगो ग्लेज़ का कलर भी बहुत अच्छा हो गया है। तो हम गैस बंद कर देंगे और इस मैंगो ग्लेज़ को एक कटोरी में निकाल कर इसे फ्रिज में रख देंगे ठंडा होने के लिए। 45 मिनट हो गए हैं और केक बहुत अच्छे से पक गया है। ये देखिए, हम टूथपिक डाल के देख रहे हैं, ये साफ निकल आई है। केक बहुत अच्छे से पक गया है। अब हम इस तरह का एक बेस ले लेंगे और उसके ऊपर थोड़ी सी विप्ड क्रीम लगाएंगे। ये विप्ड क्रीम मैंने पहले से बीट करके तैयार कर दी थी। इस विप्ड क्रीम को हम केक बेस पे लगा देंगे। इस तरह से करने से केक हिलता नहीं है। ये विप्ड क्रीम हमने लगा दी है। अब टिन से केक को बाहर निकाल देंगे। ये जालीदार केक बनके तैयार हो गया है, बहुत अच्छा। इसके ऊपर अब मैं ये थोड़े से आम को मैंने पानी और शक्कर में मिलाकर मिक्सी में पीस लिया था, तो इस तरीके से ये एक पतला रस तैयार किया है। ये मैं केक के ऊपर लगा रही हूँ। इससे केक का स्वाद बहुत ही बढ़ जाएगा और केक बहुत अच्छे से मॉइस्ट हो जाएगा। अब हम इसके ऊपर ये डाल रहे हैं मैंगो ग्लेज़। इसे हमने कढ़ाई में पका के तैयार किया था। ये मैंगो ग्लेज़ खाने में बहुत अच्छा लगता है। इसे हम इस तरीके से चाकू की सहायता से फैला देंगे केक के ऊपर, चारों तरफ फैला देंगे बहुत अच्छे से। अब विप्ड क्रीम में मैं ये थोड़ा सा मैंगो एसेंस डाल रही हूँ। इससे विप्ड क्रीम का कलर भी येलो हो जाएगा और क्रीम में भी मैंगो का स्वाद आएगा। ये स्टार नोज़ल ले लिया है जिसे मैं इस तरीके से इस पॉलीथीन में डाल रही हूँ। अब विप्ड क्रीम को इस कॉर्न में भर देंगे।
अब इस तरीके से केक के ऊपर डिज़ाइन बना देंगे। आप चाहें तो केक को ऐसे भी खा सकते हैं, चाहे तो इसे विप्ड क्रीम से सजा सकते हैं या चाहे तो फिर सिर्फ मैंगोज़ के टुकड़ों से या जेम्स से भी आप केक को सजा सकते हैं। लेकिन इस तरीके से डेकोरेट करने से केक बहुत ही सुंदर दिखेगा और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगेगा। इस विप्ड क्रीम में मैंगो का स्वाद है, इसलिए खाने में बहुत अच्छी लगेगी। इस तरीके से साइड में भी डिज़ाइन बना देंगे। ये छोटे-छोटे मैंने मैंगो के पीस काट कर रखे थे, इससे केक को अच्छे से सजा देंगे। बीच में भी डिज़ाइन बना देंगे। इसके ऊपर भी मैंगो का कटा हुआ टुकड़ा लगा देंगे। चारों तरफ अच्छे से डिज़ाइन बना देंगे। ये mangocake देखने में बहुत ही सुंदर है और खाने में और बहुत डिलीशियस है। आप इसे ज़रूर बनाएं। ये इस तरीके से मैं यहाँ पे तुलसी की पत्तियाँ लगा रही हूँ। ये देखने में बड़ी सुंदर लगती है केक के ऊपर। ये देखिए कितना सुंदर केक बन के तैयार हुआ है। ये टेस्टी और यमी mangocake आप अपने घर पे ज़रूर बनाएं और कमेंट बॉक्स में मुझे बताएं कि ये केक आपको खाने में कैसा लगा। जो भी लोग आम को पसंद करते हैं उन्हें ये केक खाने में बहुत ही अच्छा लगेगा।